हम लोग संस्कृत में संस्कृत के पाँचवें नंबर चैप्टर को पढ़ रहे थे, जिसके शीर्षक का नाम है भारत महिमा। और हम आपको पिछले दो वीडियो में इस पूरे चैप्टर का हिंदी में अर्थ बता दिए थे और उसके अलावा पूरा सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी हम आपको कंप्लीट करा दिए थे। तो आज के इस वीडियो में हम लोग देखेंगे भारत महिमा चैप्टर का पूरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, यानी कि वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है और आपके परीक्षा में पूछे जाने के बहुत अधिक संभावनाएं हैं। तो आप लोग पूरे वीडियो को ध्यान से देखिएगा, कंसंट्रेट होकर के देखिएगा, क्योंकि जितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हम आपको इस पूरे वीडियो में बताएंगे, आपके परीक्षा में इस चैप्टर से इससे बाहर का एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा। जितना हम आपको बता देंगे बस उसी में से पूछा जाएगा। तो चलिए हम लोग बिना समय गवाए शुरू करेंगे पहले नंबर क्वेश्चन से। लेकिन उसके पहले यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आगे के हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए सबसे पहला नंबर क्वेश्चन हम लोग देखेंगे, जो कि कह रहा है कि पुराण ग्रंथस्य रचनाकारः कः, यानी कि पुराण ग्रंथ के रचनाकार कौन है। सबसे पहले हम आप लोग का कंफ्यूजन दूर कर दें कि बहुत सारे लोगों के मन में कंफ्यूजन होता है कि संस्कृत में जो क्वेश्चन पूछा जाता है, जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है, वो वह संस्कृत भाषा में नहीं बल्कि हिंदी भाषा में पूछा जाता है। तो वैसे लोगों को हम सबसे पहले बता दें कि पूरा पूरा हिंदी भाषा में नहीं पूछा जाता है। बहुत सारे प्रश्न ऐसे होते हैं जो कि संस्कृत में भी पूछे जाते हैं और बहुत सारे प्रश्न ऐसे होते हैं जो कि हिंदी भाषा में पूछे जाते हैं। तो आपको संस्कृत भाषा में और हिंदी भाषा में दोनों तरह के प्रश्न को देखना चाहिए, दोनों तरह के प्रश्न को याद कर लेना चाहिए। तो चलिए पहला नंबर क्वेश्चन कह रहा था कि पुराण ग्रंथ के रचनाकार कौन है, पुराण ग्रंथस्य रचनाकारः कः। तो इसका सही जवाब महर्षि व्यास हो जाएगा कि पुराण ग्रंथ के रचनाकार कौन है, महर्षि व्यास है। अब चलिए दूसरा नंबर प्रश्न। तो दूसरा नंबर प्रश्न कह रहा है कि भारत की शोभा से कौन प्रसन्न होते हैं। भारत की शोभा से कौन प्रसन्न होते हैं, ईश्वर की दैत्य की आलसी की क्रोधी। तो जाहिर सी बात है कि भारत की शोभा से ईश्वर यानी कि भगवान प्रसन्न होते हैं। दूसरा का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत महिमा पाठस्य रचनाकारः कः, यानी कि यह जो चैप्टर है भारत महिमा, इस पाठ के रचनाकार कौन है, यानी कि इस पूरे पाठ को लिखने वाले कौन हैं। तो इसका सही जवाब महर्षि वेद व्यास हो जाएगा। भारत महिमा पाठ के रचनाकार कौन है, महर्षि वेद व्यास हैं, आप लोग ध्यान रखिएगा। अब चलिए चौथा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि किस देश में देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं, यानी कि वह कौन सा देश है जहां देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं। भारत है कि यूनान है कि नेपाल है कि भूटान है। तो इसका सही जवाब भारत हो जाएगा। जैसे ही हम प्रश्न पढ़ते हैं आप लोग नीचे लाइव चैट में उत्तर बता दीजिएगा, ताकि आप लोग को भी पता चल सके कि हम लोग सब्जेक्टिव क्वेश्चन कितने ध्यान से पढ़े हैं और कितने प्रश्न का उत्तर हम लोग अभी बता रहे हैं। इसलिए आप लोग नीचे लाइव चैट में एक एक प्रश्न का उत्तर बताते चलिएगा। चलिए, किस देश में देवता बार बार जन्म लेना चाहते हैं, तो भारत में। अब पांचवा नंबर प्रश्न है कि किसकी महिमा सर्वत्र गाई जाती है। सर्वत्र कहने का मतलब हुआ कि सभी जगह गाई जाती है। और वह कौन सा देश है जिसकी महिमा पूरे संसार में यानी कि सभी जगह गाई जाती है, तो वह कौन सा देश है? वह भारत देश है। तो पांचवा का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए छठा नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतीय धरा कैसे सेविता? भारतीय धरा कै सेविता यानी कि भारतीय धरा को कौन सेवित करता है? सागर है कि पर्वत कि निर्झर कि सागर, पर्वत और निर्झर तीनों हो जाएगा। तो जब हम आपको सब्जेक्टिव क्वेश्चन पढ़ा रहे थे तो वहां पर बताए थे कि भारतीय धारा को सागर भी सेवित करता है, पर्वत भी करता है और निर्झर यानी कि झरना भी करता है। तो छठा का डी नंबर ऑप्शन पर्वत, सागर और निर्झर तीनों हो जाएगा। तो इसलिए छठा का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए सातवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि परा शब्दस्य अर्थ किम अस्ति, यानी कि परा शब्द का अर्थ क्या होता है। ठीक है, परा शब्द का अर्थ क्या होता है? तो ध्यान रखिएगा कि परा शब्द का अर्थ होता है श्रेष्ठा। ठीक है, सातवां का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब आठवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारतस्य महिमा कुत्र गीयते, यानी कि भारत की महिमा कहाँ गाई जाती है। भारतस्य महिमा कुत्र गीयते, भारत की महिमा कहाँ गाई जाती है। तो अभी ना हम आपको बताएं कि भारत की महिमा सभी जगह गाई जाती है और सभी जगह को संस्कृत में सर्वत्र बोलते हैं। तो भारतस्य महिमा कुत्र गीयते तो सर्वत्र गीयते, यानी कि आठवां का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए नौवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत महिमा पाठ के द्वितीय श्लोक में किस पुराण से संकलित है। भारत महिमा पाठ के द्वितीय श्लोक कह रहा है, जो वो दूसरा श्लोक है। इस चैप्टर में हम आपको पांच श्लोक बताए थे, उसमें पूछ रहा है कि जो दूसरा नंबर श्लोक है वह किस पुराण से संकलित है, यानी कि किस पुराण से लिया गया है। तो नौवां का सही जवाब हो जाएगा भागवत पुराण से। आप लोग ध्यान रखिएगा, यह जो चैप्टर का दूसरा नंबर श्लोक है वह भागवत पुराण से लिया गया है। अब दसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत महिमाया आधुनिकी गीतस्य रचनाकार का, यानी कि भारत महिमा के आधुनिक गीत के रचनाकार कौन है। भारत महिमा के आधुनिक गीत के रचनाकार कौन है? तो दसवां का सही जवाब हो जाएगा डॉक्टर उमाशंकर शर्मा। दसवां का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। काफी आसान प्रश्न है। चलिए ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि कति पुराणानि संति, यानी कि पुराण कितने हैं। ग्यारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि पुराण कितने हैं। इसके पहला जो हम आपको नौवां नंबर प्रश्न बताए थे वह प्रश्न काफी महत्वपूर्ण है, 2018 में पूछा गया था। और यहाँ पर हम लोग ग्यारह नंबर प्रश्न देख रहे हैं, कति पुराणानि संति, तो पुराण कितने हैं। तो ग्यारह का सही जवाब हो जाएगा अष्टादश, यानी कि अट्ठारह पुराण है। कितने पुराण हैं? तो अष्टादश यानी कि अट्ठारह पुराण है। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि गायंती देवा पुरुषासुरत्वात्, यह पद किस पुराण से लिया गया है, किस पुराण से उद्धृत है। गायंती देवा पुरुषासुरत्वात्, ध्यान से आप लोग पढ़िएगा। तो बारह नंबर क्वेश्चन का सही जवाब कौन सा हो जाएगा? तो ध्यान रखिएगा गायंती देवा पुरुषासुरत्वात् या विष्णु पुराण से लिया गया है। और यह प्रश्न 2020 में पूछा गया था, ध्यान रखिएगा। यह 2020 का क्वेश्चन है, आप लोग क्वेश्चन बैंक में देख लीजिएगा कि गायंती देवा पुरुषासुरत्वात् किस पुराण से लिया गया है, तो विष्णु पुराण से।
अब तेरह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि भारत भूमि कैसी है? भारत भूमि कैसी है? विशाल है कि निर्मला है कि वत्सला है? तो हम आपको पढ़ाए थे कि भारत भूमि विशाल भी है, निर्मल भी है और वत्सल भी है। वत्सल कहने का मतलब हम आपको बताए थे ममतामयी। वत्सल कहने का मतलब होता है ममतामयी। तो कहने का मतलब कि जो भारत देश है हमारा, वह विशाल भी है, निर्मल भी है और ममतामयी भी है, इसलिए डी नंबर ऑप्शन इसका सही जवाब हो जाएगा। अब चलिए चौदह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि जगत गौरवम किम, जगत में गौरव किसका है? जगत में गौरव किसका है? पूरे संसार में किसका परचम लहरा रहा है, किसका गौरव है? तो भारत देश का गौरव है, इसलिए चौदह का बी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए पंद्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि के गीतकाणी गायंती, यानी कि गीत कौन गा रहे हैं? के गीतकाणी गायंती, गीत कौन गाते हैं? तो देवा, यानी कि जो देव हैं वह गीत गाते हैं। ठीक है, तो पंद्रह का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। सोलह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि खाली स्थान गीतकाणी गायंती, उसी प्रश्न को है, लेकिन यहाँ पर खाली स्थान में भरने के लिए बोल दिया है कि खाली स्थान गीतकाणी गायंती, गीत कौन गाते हैं? तो देवा हो जाएगा, यानी कि जो देवता हैं वह गीत गाते हैं, तो सोलह का ए नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए सत्रह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि यह मुकुंद सेवो पैकम जन्म लब्धम, यानी कि जो हरि के सेवा के योग्य होता है, जो श्री हरि के सेवा के योग्य होता है, उसका जन्म कहाँ होता है? सत्रह नंबर क्वेश्चन खाली स्थान में आपको भरना है कि जो श्री हरि के सेवा के योग्य होता है, जो मुकुंद सेवो पैकम, हम आपको बताए थे मुकुंद सेवो पैकम का अर्थ होता है श्री हरि के सेवा के योग्य। तो जो श्री हरि के सेवा के योग्य होते हैं उनका जन्म कहाँ होता है? तो उनका जन्म भारत देश में होता है। तो सत्रह का डी नंबर ऑप्शन भारत जीरे सही इसका जवाब हो जाएगा। ऊपर में भारतम भी दिया हुआ है, लेकिन यहाँ पर आप लोग किताब में देखिएगा भारत जीरे लिखा हुआ है, इसलिए सत्रह का डी नंबर ऑप्शन ही आप लोग सही जवाब मारिएगा। अब चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि एतत् भारतम सदा पूजनीयम, यह भारत सदा पूजनीय रहा है। एतत् भारतम सदा पूजनीयम, इसमें थोड़ा सा डाउट है, यहाँ पर खाली स्थान होना चाहिए, भारतम और सदा के बीच में खाली स्थान होना चाहिए। ठीक है, यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं भारतम और सदा के बीच में यहाँ पर खाली स्थान रहेगा कि एतत् भारतम खाली स्थान सदा पूजनीयम, मतलब कि यह भारत हमेशा सदा पूजनीय रहा है। तो हमेशा का मतलब क्या हो जाएगा? तो अठारह नंबर प्रश्न में अस्माभि भरा जाएगा, एतत् भारतम अस्माभि सदा पूजनीयम, यहाँ पर खाली स्थान है, आप लोग ध्यान रखिएगा, सुधार कर लीजिएगा। एतत् भारतम अस्माभि सदा पूजनीयम, अठारह का ए नंबर ऑप्शन सही होगा। अब चलिए उन्नीसवां नंबर प्रश्न कह रहा है कि खाली स्थान भारतीय धरा विशाला, यानी कि खाली स्थान भारतीय धरा विशाला है, तो यहाँ पर खाली स्थान में क्या भरा जाएगा? तो यहाँ पर चार ऑप्शन दिया गया है और पूछा जा रहा है कि इसमें से कौन भराएगा, तो अस्मदिया भरा जाएगा, क्योंकि हमारी यह भारतीय धरा विशाल है, तो अस्मदिया भारतीय धरा विशाला, हमारी यह भारतीय धरा विशाल है। उन्नीस का डी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब चलिए बीसवां नंबर प्रश्न, यह निर्मल मातृभूमि कैसी है? यह निर्मल मातृभूमि कैसी है? तो यह निर्मल मातृभूमि वत्सला है। हम आपको पढ़ाए थे कि हमारा जो देश है वह निर्मल और वत्सल है, तो यह निर्मल मातृभूमि कैसी है? तो वत्सला है। बीस का सी नंबर ऑप्शन सही हो जाएगा। अब इक्कीसवां नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि अस्माकं भारतवर्ष मिति कथ्यते। अस्माकं भारतवर्ष मिति कथ्यते, यानी कि अस्माक का मतलब हमारा, तो यहाँ पर देश भरा जाएगा कि हमारा देश भारतवर्ष के नाम से जाना जाता है। ठीक है, अस्माकं देशः भारतवर्ष मिति कथ्यते। यहाँ पर अस्माकम और भारत के बीच में यहाँ पर खाली स्थान है, आप लोग ध्यान रखिएगा। यहाँ पर इसमें खाली स्थान है और खाली स्थान में देशः भरा जाएगा, यानी कि अस्माकम देशः मतलब हमारा देश भारतवर्ष मिति कथ्यते, भारतवर्ष के नाम से जाना जाता है। तो कुल मिलाकर के हम आपको 21 प्रश्न बताए जो कि इस पूरे चैप्टर में काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। अगर इस चैप्टर से संबंधित कोई भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछा जाता है तो इन्हीं 21 प्रश्न में से कोई प्रश्न पूछा जाएगा, तो इसलिए आप लोग इस 21 क्वेश्चन को जरूर याद कर लीजिएगा ताकि भारत महिमा चैप्टर से संबंधित एक भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपके परीक्षा में ना छूटे। तो चलिए उम्मीद करते हैं कि यह पूरा चैप्टर, यह पूरा प्रश्न आप लोग अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। तो अगर आप लोग इस पूरे चैप्टर को भली भांति समझ गए हैं, अच्छे तरीके से समझ में आ गया है, तो आप लोग इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के बीच शेयर भी करिएगा। और जो भी स्टूडेंट इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आगे की हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो चलिए फिर मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में कुछ इसी प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो के साथ, इंपॉर्टेंट वीडियो के साथ, हेल्पफुल वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।